हेलो मेडिकोस, कैसे हैं सब लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। चल रही है ना? ठीक है। तो आज मैं आपके लिए एक गुड न्यूज़ लेके आई हूँ। गुड न्यूज़, यस। बताऊँ क्या है वो गुड न्यूज़? एक्साइटेड हो जानने के लिए? बताओ। चलो छोड़ो, रहने देती हूँ। बताऊँ? चलो बता देती हूँ। हम आपके लिए लेके आए हैं हमारी most demanding and most awaited book. जी हाँ, मोस्ट अवेटेड बुक यानी कि ट्रिक एंड टेक, वो भी आरंभ ऐप पे, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो देर मत कीजिए, अभी डाउनलोड कीजिए आरंभ ऐप और ट्रिक एंड टेक को पाइए वहाँ पे। तो तब तक हम ट्रिक एंड टेक की एक ट्रिक के बारे में बात कर लेते हैं। तो बच्चों, जब मैं आपसे पूछूंगी कि पैरामैग्नेटिक कैसे निकाला जाता है, पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक करैक्टर निकालने के लिए आप क्या करोगे? बॉन्डिंग, एंटी बॉन्डिंग निकालोगे, फॉर्मूला लगाओगे और पैरामैग्नेटिक बता दोगे। तो अगर मैं आज आपको बताऊं कि पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक निकालने के लिए एक ट्रिक है जिसमें आप चुटकियों में क्वेश्चन कर सकते हो, तो कैसा रहेगा? जानना चाहते हो उस ट्रिक के बारे में? बताया जाए पक्का? तो चलो स्टार्ट करते हैं। हम क्या करने जा रहे हैं, paramagnetic and diamagnetic. Paramagnetic diamagnetic निकालने के लिए आपको इलेक्ट्रॉन सम निकालना आना चाहिए। इलेक्ट्रॉन सम निकाल के आप बहुत इजीली पता कर सकते हैं कि वो पैरामैग्नेटिक है या डायमैग्नेटिक। बताया जाए कैसे? अगर आपका इलेक्ट्रॉन सम इवन है तो वो होगा डायमैग्नेटिक, और अगर वो ऑड है तो होगा पैरामैग्नेटिक। मतलब अगर आप इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करते हो, जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो आपके इवन आता है तो वो डायामैग्नेटिक होगा, अगर सम आपका ऑड आता है तो वो पैरामैग्नेटिक होगा। ये रूल है। इसमें बस आपको एक एक्सेप्शनल केस है भाई बेटा, जिसमें अगर आपका इलेक्ट्रॉन सम 10 और 16 होगा, सिर्फ यहाँ पे ये रूल आपका फॉलो नहीं करना। ये बात आपको ध्यान रखनी है कि अगर आपका इलेक्ट्रॉन सम 10 और 16 आता है तो रूल के अकॉर्डिंग वो डायमैग्नेटिक होना चाहिए, बट यहाँ पे वो डायमैग्नेटिक नहीं होता है, वो आपका पैरामैग्नेटिक होता है। ठीक है, तो अगर मैं बात करूँ एच टू की, H two plus N two C O O two O two plus, O two two plus, और भी बहुत सारे आप ले सकते हो, ठीक है। अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूंगी, इसमें कितने हैं, टू, यानी कि इवन है, ये आपका डायमैग्नेटिक होगा। अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूंगी, हाइड्रोजन एच टू प्लस, यानी कि वहां से एक इलेक्ट्रॉन आपका निकल गया है, तो एक बचा यानी कि ऑड, तो यहाँ पे आपका होगा पैरा। एन टू, एन टू में इलेक्ट्रॉन सम क्या होगा, फोर्टीन, यानी कि इवन, इसमें आपका डायमैग्नेटिक होगा। इसी तरह C O, O two, O two plus, O two, two plus, जैसे ओ टू में क्या होगा, सिक्सटीन, यहीं पे मैंने आपको बताया कि, कि ये रूल आपका फॉलो नहीं होगा, सिक्सटीन आ रहा है तो यहाँ पे ये आपका रूल के अकॉर्डिंग डायमैग्नेटिक होना चाहिए, बट यहाँ पे ये आपका डायमैग्नेटिक ना होके ये आपका पैरामैग्नेटिक है, ठीक है। ओ टू प्लस यानी कि एक नेगेटिव आपका वहां से चला गया तो ये आपका फिफ्टीन हो गया, ये आपका ऑड आ गया तो ये आपका पैरा होगा। ओ टू टू प्लस यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन चले गए, ये आपका फोर्टीन है, यहाँ पे आपका इवन है तो ये भी आपका डायमैग्नेटिक होगा। टेन यानी कि बी टू, ठीक है, से अगर हम टी टेन की बात करेंगे तो बी टू, बी टू में आपका इलेक्ट्रॉन सम होगा टेन, ये अपना रूल के अकॉर्डिंग डायमैग्नेटिक होना चाहिए था बट ये आपका पैरामैग्नेटिक है। तो आई होप कि आपको ये ट्रिक समझ आ गई होगी। ऐसी ही बहुत सारी इंटरेस्टिंग ट्रिक्स के लिए आज ही डाउनलोड कीजिए आरंभ ऐप, जहां पे आपको कंप्लीट ट्रिक एंड टेक मिलेगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो तब तक keep learning, keep rocking, all the best.